आज हम देखेंगे निर्देशांक पद्धति का परिचय और रैखिक आलेख से जुड़े कुछ और उदाहरण। नीचे अमीना के शहर का मानचित्र दिया गया है। मान लीजिए x अक्ष क्षैतिज सड़क को और y अक्ष ऊर्ध्वाधर सड़क को निरूपित करते हैं और अमीना इनके प्रतिच्छेदन पर खड़ी है। मानचित्र को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। अमीना का स्थान निर्देशांक पद्धति यानी Coordinate System में कैसे निरूपित किया जाएगा? अमीना का स्थान x निर्देशांक शून्य और y निर्देशांक शून्य से प्रदर्शित किया जा सकता है, इसलिए उसका स्थान होगा शून्य शून्य। हम इसे मूल बिंदु यानी ओरिजिन कह सकते हैं। यदि अमीना को निर्देशांक पद्धति में पोस्ट ऑफ़िस की स्थिति बतानी हो तो वह यह कैसे बता पाएगी? पोस्ट ऑफ़िस का स्थान x निर्देशांक एक और y निर्देशांक दो दशमलव पाँच से दर्शाया जा सकता है, इसलिए पोस्ट ऑफ़िस की स्थिति एक दो दशमलव पाँच इस प्रकार निरूपित की जाएगी। निर्देशांक तीन पाँच और दो चार कौन से स्थानों को दर्शाते हैं? निर्देशांक तीन पाँच में संख्या तीन x निर्देशांक है और संख्या पाँच y निर्देशांक है। क्या आप बता सकते हैं कि निर्देशांक तीन पाँच कौन से स्थान को निरूपित करते हैं? सोचिए सोचिए। चलिए हम बताते हैं। X निर्देशांक तीन हमें बताता है कि हमें x अक्ष के अनुदिश तीन इकाइयां यानी यह तीन किलोमीटर चलना है। इसी तरह y निर्देशांक पाँच हमें बताता है कि y अक्ष के अनुदिश पाँच किलोमीटर चलना है। इस तरह से निर्देशांक तीन पाँच यह हमें राशन की दुकान का स्थान बताता है। इसी तरह निर्देशांक दो चार में संख्या दो x निर्देशांक है और संख्या चार y निर्देशांक है। निर्देशांक दो चार रेलवे स्टेशन को निरूपित करता है। सब्ज़ी मंडी का स्थान निर्देशांक के रूप में कैसे निरूपित किया जाएगा? सब्ज़ी मंडी का स्थान x निर्देशांक एक और y निर्देशांक तीन दशमलव पाँच से दर्शाया जा सकता है, इसलिए सब्ज़ी मंडी की स्थिति एक तीन दशमलव पाँच इस प्रकार निरूपित की जाएगी। अगला उदाहरण, यदि y निर्देशांक x निर्देशांक के तीन गुना है तो इसके लिए एक सारणी बनाइए और रेखा आलेख खींचिए। क्या प्राप्त आलेख एक रैखिक आलेख यानी Linear graph है? चलिए y निर्देशांक को चर y से तथा x निर्देशांक को चर x से निरूपित करें। हमें बताया गया है कि y निर्देशांक x निर्देशांक के तीन गुना है, इसलिए हम कह सकते हैं कि y बराबर तीन गुणा x है।
y बराबर तीन एक्स है। चलिए इससे एक सारणी बनाएं। यदि हम x का मान शून्य ले तो y का मान तीन गुणा शून्य बराबर शून्य होगा। यदि हम x का मान एक ले तो y का मान तीन गुणा एक बराबर तीन होगा। इसी प्रकार यदि x का मान दो है तो y का मान तीन गुणा दो बराबर छह है। इसी तरह हम x के विभिन्न मानों के लिए y का मान ज्ञात करते जाएंगे। अब इस सारणी का प्रयोग कर हम रेखा आलेख बनाएंगे। हम वर्गांकित कागज पर क्षैतिज रेखा x अक्ष और ऊर्ध्वाधर रेखा y अक्ष खींचेंगे। हम x अक्ष पर चर x दर्शाएंगे तथा y अक्ष पर चर y दर्शाएंगे। X अक्ष के लिए पैमाना एक इकाई बराबर एक लेंगे तथा y अक्ष के लिए पैमाना एक इकाई बराबर तीन लेंगे। Y का सबसे बड़ा मान बारह है, इसलिए हम y अक्ष पर पंद्रह तक संख्याएं लेंगे। अब हम पैमाने के अनुसार बिंदुओं का स्थान ज्ञात करेंगे। जब चर x का मान शून्य है तब चर y का मान भी शून्य है, यानी कि पहली स्थिति में x निर्देशांक और y निर्देशांक दोनों शून्य हैं, इसलिए हम मूल बिंदु यानी ओरिजिन के स्थान पर बिंदु बनाएंगे। जब चर x का मान एक है तब चर y का मान तीन है, इसलिए हम x अक्ष से एक इकाई दाईं ओर चलेंगे और फिर एक इकाई ऊपर की ओर चलेंगे। अब इस स्थान पर एक बिंदु अंकित करेंगे। यह बिंदु निर्देशांक एक तीन है। इसी प्रकार हम x अक्ष से दो इकाई दाईं ओर चलेंगे, फिर दो इकाई ऊपर की ओर चलेंगे। अब इस स्थान पर एक बिंदु यानी कि निर्देशांक दो छह अंकित करेंगे। इसके बाद हम निर्देशांक तीन नौ और चार बारह भी अंकित करेंगे। अब हम सभी बिंदुओं को रेखाखंडों से जोड़ेंगे। हमने चर x के विभिन्न मानों को रेखा आलेख के रूप में प्रदर्शित किया है। हम देखते हैं कि प्राप्त सभी रेखाखंड एक ही रेखा के भाग है, इसलिए हम कह सकते हैं कि यह एक रैखिक आलेख है। आज हमने देखे निर्देशांक पद्धति का परिचय और रैखिक आलेख से जुड़े कुछ और उदाहरण और उदाहरण और उदाहरण।